દમણ દીવ પ્રદેશ ઓબીસી સેલના ચેરમેન તરીકે યુવા કોંગ્રેસના કાર્યકર રહીશ ડી પટેલની કોંગ્રેસના રાષ્ટ્રીય અધ્યક્ષ રાહુલ ગાંધીની મંજૂરીથી કોંગ્રેસના રાષ્ટ્રીય મહામંત્રી અશોક ગોહિલ દ્વારા વરણી કરાતા કોંગ્રેસના કાર્યકર્તાઓએ આનંદની લાગણી વ્યક્ત કરી નવનિયુક્ત પ્રમુખ હરીશ પટેલને અભિનંદન પાઠવ્યા હતા. દમણ દીવ કોંગ્રેસના પ્રદેશ અધ્યક્ષ કેતન પટેલના નિવાસસ્થાને પ્રદેશ કોંગ્રેસના ઓબીસીના નવનિયુક્તિ ચેરમેન હરેશ પટેલ સહિતના કાર્યકરોએ પહોંચીને હરેશ પટેલને ઓબીસીના પ્રમુખ બનાવવા બદલ આભાર વ્યક્ત કર્યો હતો. જ્યારે કોંગ્રેસના પ્રદેશ અધ્યક્ષ કેતન પટેલે પણ હરેશ પટેલનું સ્વાગત કરી ઓબીસી સમાજના પ્રશ્નો માટે અવાજ ઉઠાવવા માટે આહવાન કર્યું હતું.
आज मुझे कहते हुए बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि हमारे कांग्रेस के अध्यक्ष माननीय राहुल गांधी जी ने हमारे हरीश पटेल को ओबीसी दमन दीव के चेयरमैन नियुक्त किए हैं और कल ही हमारे जो जनरल सेक्रेटरी है ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के माननीय अशोक गहलोत, जो पूर्व मुख्यमंत्री भी है राजस्थान के और अब अभी नेक्स्ट मुख्यमंत्री भी होने जा रहे हैं अशोक गहलोत। तो अशोक गहलोत जी ने कल ही एक प्रेस रिलीज जारी की जिसमें हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, अंडमान निकोबार आइलैंड और दमन दीव के अध्यक्ष यानी कि चेयरमैन नियुक्त किए हैं। तो हरीश पटेल को हमारे दमन और दीव के चेयरमैन ओबीसी के नियुक्त किए हैं और मैं हरीश पटेल जी से और पूरी उनकी टीम से आग्रह करूंगा कि अभी आप कमेटी बनाइए दमन और दीव में, दीव भी जाइए, दीव से भी कमेटी बनाइए, दीव में भी सब युवाओं को जोड़िए, महिलाओं को जोड़िए, सबको जोड़े। और इस कमेटी में जो इनके इंचार्ज भी है उनका भी मुझे कल फ़ोन आया था और वो भी मेरे ख्याल से दिसंबर के मिड में वो भी दमन आएंगे और प्रोग्राम भी करेंगे। अभी ये बहुत बड़ी बड़ी जिम्मेवारी है और इस जिम्मेवारी को पूरे सिर पर लेकर पूरे गांव-गांव और पूरे सिटी में दमन हो या दीव, हरीश भाई को जाना पड़ेगा और जो कांग्रेस की विचारधारा है वो कांग्रेस की विचारधाराओं को पब्लिक के सामने रखनी होगी। फिर एक बार मैं आ, सभी युवाओं के ओर से, दमन के सभी युवा यहाँ जो उपस्थित थे और हरीश के ओर से मैं हमारे माननीय नेता राहुल जी और सोनिया जी का आभार व्यक्त करता हूँ कि जिन्होंने कल इनको नियुक्ति दी है।